नमस्कार, स्वागत है आपका fast samachar में एक बार फिर। अभी हाल ही में यूपीएससी 2020 का रिजल्ट घोषित हुआ है, जिसमें shivpuri निवासी नरेन्द्र रावत, जिन्होंने यूपीएससी 2020 में एक सौ पैंसठवीं रैंक हासिल की है। इनके साथ आज हम विशेष चर्चा में साथ हैं और इनसे चर्चा करेंगे कि यूपीएससी का जो एग्ज़ाम उन्होंने क्वालिफाई किया है, कई बार चुनौतियों का सामना इनको करना पड़ा, चौथी बार इन्होंने यूपीएससी का एग्ज़ाम जो क्वालिफाई किया। सबसे पहले तो बहुत बहुत स्वागत है नरेन्द्र रावत जी आपका fast samachar में।
Thank you.
आप हमारे दर्शकों को बताइए, हम जानना चाहते हैं कि आपने ये जो मुकाम हासिल किया है और लगातार चौथी बार आपने एक दो तीन चार चौथी बार ही यूपीएससी 2020 में भी कंटिन्यू आपने ये एग्ज़ाम क्वालिफाई किया है, तो क्यों आपने ये समझा कि नहीं पहली बार नहीं दूसरी बार मुझे देना है, फिर तीसरी बार देना है, फिर चौथी बार देना है?
देखिए, ये जब जो जर्नी मैंने जब चालू की थी तो मैंने कुछ अपने मन में लक्ष्य रखे थे जो मुझे प्राप्त करने थे। तो वो लक्ष्य था कि मुझे आईएएस या आईपीएस बनना है। तो जैसा आप जानते हैं कि यूपीएससी में करीब 24 सर्विस होती हैं, जो कि आपको, जो आपकी जिस प्रकार की रैंक होती है उस प्रकार से आपको सर्विस मिलती है। तो मैंने जो प्रथम प्रयास में मेरे को इंडियन रेलवे अकाउंट सर्विस मिला, अच्छी सर्विस है वो, लेकिन मेरा जो जैसा मैं बताया कि लक्ष्य था आईएएस आईपीएस, तो इसीलिए निरंतर प्रयास मैं करते रहा जब तक मेरा ये आई वन सिक्सटी फाइव रैंक नहीं आई।
लगातार आपने स्टडी की, पहली बार आपने स्टड में एग्ज़ाम क्वालिफाई किया, उसके बाद लगातार आपको जो अपन मान के चलते हैं कि जो आपको पूरी तरह से जो स्टडी के लिए खुलापन नहीं मिल पाता है, तो आपने जॉब के साथ साथ उन चीज़ों को तैयारियां की, तो कैसी गतिविधियां आपकी रहीं, किस तरीके से आपने उनको स्टडी को भी अपने शेड्यूल के टाइम के हिसाब से तैयार किया?
जैसे पहला प्रयास में मैंने जो तैयारी की थी वो तो मेरा फाउंडेशन हो गया था, एक आपको ओवरव्यू मिल जाता है सारी चीज़ों को कि किस प्रकार से आपको पेपर देना है, क्या करना है, क्या पढ़ना है। उसके बाद जब मैं ट्रेनिंग में चला गया, जैसे आप बोल रहे हैं कि थोड़ा क्या कठिनाइयाँ होती हैं, बिल्कुल होती हैं कठिनाइयाँ, क्योंकि आपको समय, आप पूरा समय नहीं दे पाते हैं स्टडीज़ पे जितना आप दे सकते हैं, तो आपको समय निकालना पड़ता है। आप समय, मैं जैसे ट्रेनिंग के साथ साथ पाँच छः, चार पाँच घंटे का समय निकाल पाता था, था और सैटरडे संडे जो ऑफ रहता था उसका इस्तेमाल मैं ज़्यादातर करता था। और मैं फ़िज़िकली कोचिंग नहीं जा पाता था तो मैं उसमें सोशल मीडिया का भी काफ़ी इस्तेमाल करता था कि जिससे मेरे को जो अभी करंट में क्या चल रहा है, अभी इम्पोर्टेंट चीज़ें क्या हैं और इम्पोर्टेंट जो आ, आपके यूपीएससी से रिलेटेड कुछ चीज़ें हैं वो भी सोशल मीडिया के थ्रू मैं लेता था।
तैयारियों के साथ साथ आपको लोगों का सपोर्ट मिला, कुछ कठिनाइयाँ आई आपके साथ में, किस किन लोगों को आप श्रेय देना चाहेंगे, फैमिली से क्या आपका नाता रहा उस दौरान?
जी, मैं बताना चाहूँगा कि फैमिली एक फाउंडेशन होती है किसी भी बच्चे की। अगर फैमिली सपोर्ट नहीं है तो आप कुछ नहीं कर पाएंगे। तो मैं इस जो भी मेरी सक्सेस है उसका श्रेय मैं अपने फैमिली को ही देना चाहूँगा। मेरे माता पिता मेरे बहनें, पूरा सपोर्ट रहा है हमेशा। मैं एक दो, एक आध बार मैंने फेलियर भी देखा है, उसके बावजूद भी कंटिन्यूस सपोर्ट करते रहें तो वो बहुत मोटिवेटिंग होता है, क्योंकि आप इस जर्नी में कभी डिमोटिवेट होते हैं तो आपको फैमिली ही सपोर्ट करती है। फिर आपका बहुत सारे आपके प्रोफेसर ऐसे होते हैं जो आपके मार्गदर्शक होते हैं, तो उसमें एक नेक्स्ट आई के टीचर हैं राहुल सेंगर जी, उन्होंने मेरा बहुत हेल्प किया है, गाइडेंस दी है, क्योंकि यूपीएससी में सबसे प्रथम आपको ये पता होना चाहिए कि क्या पढ़ना है क्या नहीं, क्योंकि बहुत वाइडर सिलेबस है। तो आपको अगर ऐसे ही चले आप रास्ता अपना लेंगे कि हाँ मैं पढ़ लेता हूँ, तो आप कहीं ना कहीं भटक जाएंगे। तो इसीलिए आपको एक मार्गदर्शक की ज़रूरत होती है।
2016 से आपका अभी तक का जहां पदस्थ हैं वो सफ़र आप थोड़ा सा दर्शकों को बताइए।
2016 में मेरा इंडियन रेलवे अकाउंट सर्विस में हुआ था। उसके बाद मेरी ट्रेनिंग हुई थी बड़ोदरा में। उसके बाद मेरी पोस्टिंग हुई है गुवाहाटी में, पोस्टिंग हुई थी पहली रेलवे में। उसके साथ साथ मैंने ये इंडियन फॉरेस्ट सर्विस का पेपर दिया, जिसमें 2018 में मेरा चयन हुआ। दो और उसके बाद मेरी ट्रेनिंग हुई है देहरादून में। देहरादून में ट्रेनिंग ख़त्म होने के बाद मैं यहाँ बैतूल में पोस्टेड हूँ। बैतूल में मैं अभी डीएफओ ट्रेनिंग का चार्ज लिया हुआ हूँ। उसके बाद मैंने पिछली बार 2019 में यूपीएससी पेपर दिया, जिसमें मेरी 542 रैंक थी, और मैंने इस बार पेपर दिया जिसमें मेरी 165 रैंक आई है।
फैमिली के बारे में बताइए, हमने सुना है कि आपकी सिस्टर्स भी हैं, वो भी आपके मार्गदर्शन में चल रही हैं।
जी, मेरी तीन सिस्टर हैं, एक मैरिड है, मेरे से बड़ी हैं, और मेरी दो सिस्टर हैं, यंगर सिस्टर हैं, तो वो भी इस गवर्नमेंट जॉब में आना चाहती हैं, तो यूपीएससी और एमपीपीएससी और इनके प्रति उनका रुझान है। मेरी एक छोटी सिस्टर है, उन्होंने अभी एमपीपीएससी का मेंस दिया है, और ईपीएफओ जो कि यूपीएससी कराती है उसका भी उन्होंने प्रीलिम्स दिया है, वो भी क्लियर हो जाएगा। तो अभी उस उनका रिज़ल्ट अवेटेड है, और वो अगले नेक्स्ट ईयर में मेरी दोनों सिस्टर यूपीएससी के प्रिपरेशन में लगी हैं, तो वो नेक्स्ट ईयर अटेम्प्ट देंगी।
कई स्टूडेंट जो अभी तैयारी कर रहे हैं यूपीएससी की, पीएससी की, एमपीपीएससी की, लेकिन कहीं ना कहीं उनको स्टडी और फैमिली से जो नाता है वो नहीं मिल पाता है, तो उन लोगों को आप क्या संदेश देना चाहेंगे स्टडी को लेकर?
स्टडी को लेकर मैं यही देना चाहूँगा कि हर इस जो भी परीक्षा होती है, एमपीपीएससी हो या आपकी कोई भी पीएससी या यूपीएससी, इसमें तीन स्टेज होती हैं आपकी, प्रीलिम्स और मेंस और इंटरव्यू। तो आप एक स्टेज को लेके चलें, एक एक स्टेज को स्टेप बाय स्टेप बाय लेके चलें, और आपने फाउंडेशन स्ट्रॉन्ग करें। फाउंडेशन से मेरा अर्थार्थ है कि आप अपनी एन जो किताबें हैं उनको अच्छे से पढ़ें, क्योंकि ज़्यादातर जो भी एग्ज़ाम्स होते हैं वो एन बेस्ड होते हैं, उन्हीं के इर्द गिर्द आपको चीज़ें पूछी जाती हैं, चाहे पीएससी में हो चाहे यूपीएससी में हो। दूसरा, आप करंट अफेयर्स से थोड़ा सा टच में रहें, क्योंकि करंट अफेयर ऐसी चीज़ है, करंट अफेयर से कहीं ना कहीं क्वेश्चंस चाहे प्रीलिम्स में हो, मेंस में हो, इवन इंटरव्यू में अभी आपसे सवाल पूछे जाते हैं। और इंटरव्यू जो स्टेज है उसमें हिंदी और अंग्रेजी माध्यम दोनों में आप इंटरव्यू दे सकते हैं, चाहे पीएससी हो चाहे यूपीएससी। तो उसी भाषा में आप इंटरव्यू दें जिसमें आप अपने आप कॉन्फिडेंस फील करते हैं, चाहे वो कोई सी हिंदी हो चाहे इंग्लिश, उससे इंटरव्यूअर को फ़र्क नहीं पड़ता है। आप अपना चीज़ें समझा सकें, जो अच्छे से रख सकें इंटरव्यूअर के सामने, उसी में इंटरव्यू दें।
आप अब आईपीएस या आईएएस, क्या आपके माइंड में कुछ ना कुछ चल रहा होगा, उसके बारे में जानकारी चाह रहे थे।
देखिए, मेरी ये 165 रैंक है, इस पर मेरे को आईएएस भी मिल सकता है, लेकिन मैंने बाय चॉइस आईपीएस चूज़ किया है, तो ये मेरे लिए यूपीएससी का अभी एंड है कि मैंने अपनी जो चॉइस की जो सर्विस लेना चाहता हूँ वो मेरे को मिल गई है। तो अब मैं इसके बाद जहाँ तक है प्रयास नहीं करूँगा।
आईपीएस को प्राथमिकता देते हैं आप अपने तरफ से।
जी, मैं प्राथमिकता।
नरेंद्र रावत जी के पिताजी हमारे साथ मौजूद हैं, उनके उनसे जानना चाहेंगे। आपको आपके बेटे ने यूपीएससी का चौथी बार एग्जाम क्वालिफाई किया, आईपी आईपीएस का वो अपनी प्राथमिकता दे रहे हैं, तो क्या कहना चाहेंगे आप?
पत्रकार भाइयों का वंदन अभिनंदन, मैं स्वागत करता हूं आपका। ये बेटा मेरा बार बार खुशी लाता है। जब फर्स्ट स्कूल में जाना शुरू हुआ तो नंबर बन रहा कभी भी। मेरा हौसले इतने बुलंद करता रहा कि मैं इसको पढ़ाने के लिए कुछ भी करने को तैयार हूँ। ये बेटियाँ भी मेरी नंबर बन रही। इलेक्शन हुआ सेंट चार्ल्स स्कूल में तो ये फर्स्ट टाइम लीडर बना उसमें। तो मेरा कहीं से भी रातों दिन मेहनत करके इनको पढ़ाने में मैं उत्साह उत्साहित रहा। बहुत मेरा मन खुश रहा। इन्हें मन खुश इसलिए रखा कि बच्चे को पढ़ाते हैं माता पिता और बच्चा नहीं पढ़ता। स्कूल में जब जाते हैं पेरेंट्स लोग तो शिकायत पे शिकायत मिलती है कि जी बच्चा नहीं पढ़ता है, इसको नाम हटा रहे हैं हम। ये मैंने कभी नहीं देखा इनसे। तो मैं बहुत खुश हूँ। पत्रकार भाइयों को बहुत बहुत स्वागत, वंदन, अभिनंदन।
तो देखा आपने, ये थे शिवपुरी के एक छोटे से गांव से बिलोंग करते हैं नरेंद्र रावत जी, और इन्होंने बताया कि किस तरह इन्होंने यूपीएससी का जो चौथी बार है वो एग्जाम क्वालिफाई करके जो हासिल करना चाहते थे वो अपना मुकाम इन्होंने हासिल किया है।